manoj kumar भारतीय फिल्मों के अभिनेता रह चुके हैं। उन्होंने न केवल एक अभिनेता के रूप में ही अपनी पहचान बनाई है, बल्कि उन्हें एक बेहतरीन निर्देशक के रूप में भी जाना जाता है। मनोज ने अपना नाम भारतीय फिल्मों के लोकप्रिय और सफल अभिनेताओं की सूची में भी दर्ज किया है। मनोज के द्वारा अभिनय किए गए फिल्मों की बात करें तो उन्होंने हरियाली और रास्ता, शादी, बनारसी ठग, घर बसा के देखो, गृहस्थी, अपने हुए पराए, पूनम की रात, उपकार, आदमी, मेरा नाम जोकर, शोर, बेईमान, रोटी कपड़ा और मकान, संन्यासी, क्रांति, संतोष, देशवासी, मैदान जंग जैसी फिल्मों में अभिनय किया है। मनोज ने अपने अभिनय की वजह से कई सारे अवार्ड्स को अपने नाम किया है और साथ ही उन्होंने अपने द्वारा भारतीय सिनेमा में दिए अपने योगदान की वजह से कई सारे सम्मानों को अपने नाम भी किया है। manoj kumar का प्रारंभिक जीवन। manoj kumar का जन्म 24 जुलाई 1937 को अब्बोत्ताबाद में हुआ था। फिलहाल यह शहर पाकिस्तान में आता है। मनोज के पिता का नाम एच एल गोस्वामी था और उनकी मां का नाम कृष्णा कुमारी गोस्वामी था। मनोज के एक भाई थे और एक बहन थीं। उनके भाई का नाम राजीव गोस्वामी है और उनकी बहन का नाम नीलम गोस्वामी है। मनोज का असली नाम हरिकिशन गिरी गोस्वामी था, जिसे उन्होंने फिल्म इंडस्ट्री में आने से पहले बदलकर manoj kumar किया था। मनोज ने अपने स्कूल की पढ़ाई पूरी करने के बाद हिंदू कॉलेज दिल्ली से ग्रेजुएशन की डिग्री प्राप्त की थी। मनोज को बचपन से ही अभिनय करने का बहुत शौक था, जिसकी वजह से उन्होंने अपनी पढ़ाई खत्म होने के बाद फिल्मों में अभिनय करने का मन बनाया था। manoj kumar का व्यावसायिक जीवन। manoj kumar ने अपने अभिनय के व्यवसाय की शुरुआत साल उन्नीस सौ सत्तावन से की थी। उनकी पहली फिल्म का नाम फैशन था। इसके बाद उन्होंने साल उन्नीस सौ अट्ठावन में फिल्म पंचायत में अभिनय किया था। इस फिल्म में मनोज के साथ श्यामा को भी अभिनय करते हुए देखा गया था। उसी साल उन्होंने फिल्म सहारा में भी अभिनय किया था, जहां उनके किरदार का नाम श्याम था। साल उन्नीस सौ उनसठ में मनोज को एक ही फिल्म में देखा गया था। उस फिल्म का नाम चांद था। साल 1960 में भी मनोज ने एक ही फिल्म में अभिनय किया था। उस फिल्म का नाम हनीमून था और फिल्म में manoj kumar के साथ सईदा खान ने अभिनय किया था।
साल 1961 में मनोज ने फ़िल्म सुहाग सिंदूर में अभिनय किया था। इस फ़िल्म में उन्होंने रतन नाम के किरदार को दर्शाया था और फ़िल्म में मनोज के साथ मुख्य किरदारों को बलराज साहनी और माला सिन्हा ने अभिनय किया था। इसके बाद उसी साल मनोज ने फ़िल्म कांच की गुड़िया में भी अभिनय किया था। इस फ़िल्म में मनोज ने एक बार फिर सईदा खान के साथ मुख्य किरदारों को दर्शाया था। साल का अंत मनोज ने फ़िल्म रेशमी रुमाल के साथ किया था। साल उन्नीस सौ बासठ में मनोज ने फ़िल्म हरियाली और रास्ता में अभिनय किया था। इस फ़िल्म के निर्देशक विजय भट्ट थे और फ़िल्म में मनोज ने शंकर नाम के किरदार को दर्शाया था। इस फ़िल्म में मुख्य किरदारों को माला सिन्हा, manoj kumar और शशिकला ने अभिनय किया था। उस साल मनोज की दूसरी फ़िल्म का नाम डॉ विद्या था। इस फ़िल्म के निर्देशक राजेंद्र भाटिया थे और फ़िल्म में मनोज ने रतन चौधरी नाम के किरदार को दर्शाया था। उस साल मनोज की फ़िल्म शादी भी रिलीज़ हुई थी, जिसमें उन्होंने राजा नाम के किरदार को दर्शाया था। फ़िल्म में मनोज के साथ बलराज साहनी, सायरा बानो और धर्मेंद्र ने मुख्य किरदारों को दर्शाया था। इसके बाद उसी साल मनोज ने फ़िल्म बनारसी ठग, माँ बेटा, पिया मिलान की आस और नकली नवाब में अभिनय किया था। साल उन्नीस में सबसे पहले मनोज ने फ़िल्म अपना बना के देखो में अभिनय किया था। इसके बाद उन्हें फ़िल्म घर बसा के देखो में देखा गया था। फ़िल्म के निर्देशक किशोर साहू थे और फ़िल्म में मनोज के साथ मुख्य किरदार को राजश्री ने अभिनय किया था। इसके बाद मनोज ने उस साल का अंत फ़िल्म गृहस्थी के साथ किया था। फ़िल्म में मनोज ने मोहन नाम के किरदार को दर्शाया था और फ़िल्म में उनके साथ राजश्री ने मुख्य किरदार अभिनय किया था। साल उन्नीस में सबसे पहले मनोज ने फ़िल्म अपने हुए पराये में अभिनय किया था। उस फ़िल्म के निर्देशक अजित चक्रवर्ती थे और फ़िल्म में मनोज ने डॉग शंकर नाम का किरदार अभिनय किया था। इसके बाद उसी साल उन्हें फ़िल्म वह कौन थी में देखा गया था। इस फ़िल्म के निर्देशक राज खोसला थे और फ़िल्म में मनोज ने डॉ आनंद नाम का किरदार अभिनय किया था। साल के अंत में मनोज को फ़िल्म फूलों की सेज में अभिनय करते हुए देखा गया था। साल 1965 में मनोज ने फ़िल्म शहीद, बेदाग, हिमालय की गोद में, गुमनाम और पूनम की रात में अभिनय किया था।
साल उन्नीस सौ सड़सठ में मनोज को पहली बार अपने अभिनय के लिए बेस्ट एक्टर के अवार्ड में नामांकित किया गया था। उस फिल्म का नाम उपकार था जिसके निर्देशक manoj kumar ही थे। फिल्म में मनोज ने भारत नाम के किरदार को दर्शाया था। इस फिल्म में मुख्य किरदारों को manoj kumar, आशा पारेख, प्राण, प्रेम चोपड़ा और कामिनी कौशल ने अभिनय किया था। यह फिल्म उस साल की सबसे लोकप्रिय फिल्म के रूप में दर्ज की गई थी। साल 1968 में मनोज ने दो ही फिल्मों में अभिनय किया था। उस साल की उनकी पहली फिल्म का नाम नीलकमल था। इस फिल्म के निर्देशक राम महेश्वरी थे और फिल्म में मनोज ने राम नाम का किरदार अभिनय किया था। इस फिल्म में मनोज के साथ अभिनेत्री वहीदा रहमान ने मुख्य किरदार को दर्शाया था। उस साल की मनोज की दूसरी हिट फिल्म आदमी थी। इस फिल्म के निर्देशक एक भीम सिंह थे और फिल्म में मनोज ने डॉ शेखर नाम के किरदार को दर्शाया था। मनोज के साथ फिल्म में मुख्य किरदार को वहीदा रहमान ने ही अभिनय किया था। फिल्म को दर्शकों ने बहुत पसंद किया था और फिल्म ने भी बॉक्स ऑफिस बेहतरीन कमाई के साथ अपना नाम सुपरहिट फिल्मों की सूची में दर्ज किया था। साल 1970 में सबसे पहले मनोज को फिल्म पूरब और पश्चिम में देखा गया था। इस फिल्म के निर्देशक manoj kumar ही थे और फिल्म में उन्होंने भारत नाम के किरदार को ही दर्शाया था। इस फिल्म में मनोज ने अभिनेत्री सायरा बानो के साथ मुख्य किरदार को दर्शाया था। उस साल की मनोज की अगली फिल्म का नाम यादगार था। मनोज ने उसी साल फिल्म पहचान में भी अभिनय किया था। इस फिल्म के निर्देशक सोहनलाल कंवर थे और फिल्म में मनोज ने गंगाराम नाम के किरदार को दर्शाया था। साल का अंत मनोज ने फिल्म मेरा नाम जोकर के साथ किया था। इस फिल्म में उन्होंने डेविड नाम के किरदार को दर्शाया था। साल 1971 में मनोज ने फिल्म बलिदान में अभिनय किया था। फिल्म में उनके किरदार का नाम राजा था। साल 1972 में सबसे पहले मनोज को फिल्म शोर में देखा गया था। इस फिल्म के निर्देशक manoj kumar थे और फिल्म में उन्होंने शंकर नाम के किरदार को दर्शाया था। इस फिल्म में मनोज के साथ नंदा और जया बच्चन ने मुख्य किरदार को दर्शाया था।
फ़िल्म को दर्शकों ने पसंद किया था और फ़िल्म ने भी कई सारे अवार्ड्स को अपने नाम किया था। इसके बाद उसी साल मनोज को फ़िल्म बेईमान में देखा गया था। इस फ़िल्म के निर्देशक सोहनलाल कंवर थे और फ़िल्म में मनोज ने मोहन नाम के किरदार को दर्शाया था। इस फ़िल्म में मनोज ने अभिनेत्री राखी के साथ मुख्य किरदार दर्शाया था। साल 1974 में मनोज ने एक ही फ़िल्म में अभिनय किया था। इस फ़िल्म के निर्देशक manoj kumar थे और फ़िल्म में उन्होंने भारत नाम के किरदार को दर्शाया था। इस फ़िल्म में मुख्य किरदारों को manoj kumar, जीनत अमान और मौसुमी चटर्जी ने अभिनय किया था। फ़िल्म को दर्शकों ने बहुत पसंद किया था और फ़िल्म ने भी बॉक्स ऑफिस बेहतरीन कमाई के साथ अपना नाम सुपरहिट फ़िल्मों की सूची में दर्ज किया था। इस फ़िल्म ने कई सारे अवार्ड्स को भी अपने नाम किया था। साल 1975 में मनोज ने फ़िल्म सन्यासी में अभिनय किया था। इस फ़िल्म के निर्देशक सोहनलाल कंवर थे और फ़िल्म में manoj kumar ने राम राय नाम का किरदार अभिनय किया था। फ़िल्म में manoj kumar ने अभिनेत्री हेमा मालिनी के साथ मुख्य किरदार को दर्शाया था। साल 1976 में मनोज ने फ़िल्म 10 नंबरी में अभिनय किया था। इस फ़िल्म में मनोज ने अर्जुन नाम के किरदार को दर्शाया था और फ़िल्म के निर्देशक मदन मोहला थे। फ़िल्म में मनोज ने एक बार फिर अभिनेत्री हेमा मालिनी के साथ मुख्य किरदार को दर्शाया था। फ़िल्म को दर्शकों ने बहुत पसंद किया था। साल 1977 में सबसे पहले मनोज को फ़िल्म शिरडी के साईं बाबा में अभिनय करते हुए देखा गया था। इस फ़िल्म के निर्देशक अशोक विभूषण थे और फ़िल्म में मनोज ने डॉक्टर और वैज्ञानिक के दो किरदारों को दर्शाया था। फ़िल्म में मुख्य महिला के किरदार को हेमा मालिनी ने दर्शाया था और फ़िल्म में राजेंद्र कुमार ने मुख्य पुरुष के किरदार को दर्शाया था। उसी साल मनोज ने फ़िल्म अमानत में भी अभिनय किया था। इस फ़िल्म में उन्होंने दीपक नाम के किरदार को दर्शाया था। साल उन्नीस सौ उनासी में मनोज ने अपना डेब्यू पंजाबी फ़िल्मों में भी किया था। इस फ़िल्म का नाम जट पंजाबी था और फ़िल्म में मनोज ने भी जट पंजाबी नाम के किरदार को दर्शाया था। साल 1981 में मनोज ने फ़िल्म क्रांति में अभिनय किया था। इस फ़िल्म में मनोज ने भारत और क्रांति नाम के दो किरदारों को दर्शाया था और फ़िल्म के निर्देशक manoj kumar खुद थे।
फ़िल्म में मुख्य किरदारों को दिलीप कुमार, शशि कपूर, शत्रुघ्न सिन्हा, हेमा मालिनी, प्रवीण बाबी, निरूपा रॉय, प्रेम चोपड़ा और manoj kumar ने अभिनय किया था। साल उन्नीस सौ सत्तासी में मनोज ने एक बार फिर अपनी वापसी हिंदी फ़िल्मों में की थी। उन्होंने उस साल फ़िल्म कलयुग और रामायण में अभिनय किया था। इस फ़िल्म में मनोज के किरदार का नाम पवन पुत्र श्री हनुमान था। मनोज के साथ फ़िल्म में मुख्य किरदार को माधवी ने अभिनय किया था। साल उन्नीस सौ नवासी में सबसे पहले मनोज ने फ़िल्म संतोष में अभिनय किया था। इस फ़िल्म के निर्देशक बलबीर वधावन थे और फ़िल्म में मनोज ने संतोष सिंह नाम का किरदार अभिनय किया था। इस फ़िल्म में मुख्य किरदारों को निरूपा रॉय, राखी, प्रेम चोपड़ा, हेमा मालिनी और manoj kumar ने अभिनय किया था। उसी साल मनोज की अगली फ़िल्म का नाम क्लर्क था। इस फ़िल्म में उन्होंने भारत नाम के किरदार को दर्शाया था। साल उन्नीस सौ इक्यानवे में मनोज को फ़िल्म देशवासी में देखा गया था। इस फ़िल्म में मुख्य किरदारों को manoj kumar, हेमा मालिनी, पूनम ढिल्लों और अनुपम खेर ने अभिनय किया था। मनोज की आखिरी फ़िल्म का नाम मैदान ए जंग था। यह फ़िल्म साल उन्नीस सौ पंचानवे में रिलीज हुई थी। फ़िल्म के निर्देशक के सी बोकड़िया थे और फ़िल्म में मनोज ने मास्टर दीनानाथ नाम का किरदार अभिनय किया था। इस फ़िल्म में मुख्य किरदार को धर्मेंद्र, अक्षय कुमार और करिश्मा कपूर ने अभिनय किया था। फ़िल्म को दर्शकों ने ठीक-ठाक पसंद किया था। पुरस्कार और उपलब्धियां। साल उन्नीस सौ अड़सठ में फ़िल्म उपकार के लिए best movie best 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 story dialogue best dialogue था। साल उन्नीस सौ बहत्तर में फ़िल्म बेईमान के लिए बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला था। साल उन्नीस सौ बहत्तर में फ़िल्म शोर के लिए बेस्ट एडिटिंग का अवार्ड मिला था। साल उन्नीस सौ पचहत्तर में फ़िल्म रोटी कपड़ा मकान के लिए बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला था। साल उन्नीस सौ बानवे में पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया था। साल उन्नीस सौ निन्यानवे में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड किया गया था। साल दो हज़ार आठ में किशोर कुमार अवार्ड से सम्मानित किया गया था। साल दो हज़ार दस में राज कपूर अवार्ड से सम्मानित किया गया था। manoj kumar का निजी जीवन। manoj kumar ने शशि गोस्वामी से शादी की थी। मनोज और शशि के दो बेटे हैं, जिनका नाम विशाल गोस्वामी और कुणाल गोस्वामी है। मनोज के पसंदीदा चीजों की बात करें तो उनके पसंदीदा अभिनेता दिलीप कुमार और अशोक कुमार हैं।
manoj kumar को दिलीप कुमार और अशोक कुमार इतने अधिक पसंद थे कि उन्होंने अपना नाम manoj kumar रखने का फैसला लिया था। अभिनेत्रियों में मनोज को कामिनी कौशल पसंद है। manoj kumar को गाने सुनना और गाना गाना बहुत पसंद है।